Hello Freinds, तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ lexis audio editor के बारे में, जो कि बहुत ही अच्छा audio editor है, जिससे आप अपने voice को बहुत ही अच्छा बना सकते हैं और इफेक्ट लगा सकते हैं। तो इस वीडियो में बने रहिए लास्ट तक, और मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें और मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Welcome to csetechprakash.
तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में और वहाँ से आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है जिसका नाम है lexis audio editor. तो चलिए हम इसको सर्च कर लेते हैं और डाउनलोड करते हैं lexis audio editor. तो हमने टाइप कर लिया और वहाँ से इंस्टॉल करेंगे। तो ये रहा इसका इंटरफेस। तो यहाँ से आप हम पहले से ही मतलब डाउनलोड करके इंस्टॉल कर चुके हैं, तो सिंपली इसको ओपन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका इंटरफेस ऐसा है। तो चलिए हम डाउनलोड ओपन कर लिए और यहाँ से आप देख सकते हैं इसमें क्या-क्या फंक्शन दिया हुआ है। देखिए यहाँ से आप रिकॉर्ड करेंगे, रेड बटन पे क्लिक करके सिंपली रिकॉर्ड कर लेना है। तो चलिए हम रिकॉर्ड कर लेते हैं। रिकॉर्ड हो रहा है, तो इसके बाद आपको स्टॉप कर देना है। देखिए अब रिकॉर्ड होके आ, आ चुका है, इसका आवाज़ नहीं आ पाएगा, इस वीडियो में इसका आवाज़ नहीं आएगा। तो इसको समझाने के लिए आपको रिकॉर्ड किए हैं। देखिए तो देखिए टाइमलाइन दिया हुआ है, आप जहाँ से भी सिलेक्ट करना है आपको करके आपको प्ले कर सकते हैं और लूप भी कर सकते हैं। तो लूप का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर इनेबल करके आप लूप कर सकते हैं। जब तक लूप चलता रहेगा वॉइस चलता रहेगा। जितना आप ऑडियो को सिलेक्ट करेंगे उतना दूर लूप करेगा। देखिए लूप कर रहा है और यहाँ से अनटिक कर देंगे लूप पर तो लूप होना बंद हो जाएगा, ओनली वन टाइम प्ले होगा। तो आप देख सकते हैं इसमें ऑप्शन दिया है, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया है, जैसे नॉर्मलाइज। नॉर्मलाइज करने से आपका आवाज़ अच्छा हो जाएगा। और इफेक्ट में जाएंगे, इफेक्ट में देख सकते हैं चेंज पिच कर सकते हैं, चेंज टेम्पो कर सकते हैं, चेंज स्पीड कर सकते हैं, नॉइज रिडक्शन कर सकते हैं। तो इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया है, कंप्रेसर भी कर सकते हैं, इक्वलाइजर भी दिया है और इको भी दिया है। तो आप अपने आवाज़ को बहुत ही बेटर बना सकते हैं इस एप्लीकेशन के थ्रू। इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे इसमें अंडो भी दिया है, आप कोई सा भी यूज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग।
इस, इसमें दिया है इको में आप देख सकते हैं। सिंपली इसको सेट कर सकते हैं अपने थ्रू और यहाँ से अप्लाई कर देंगे। फिर आपको जाना है, देखते हैं और क्या है। ये इक्वालिजर है, आप इससे EQ कर सकते हैं अपने voice को अपने अकॉर्डिंग। चलिए इसको हम सिंपली अप्लाई कर देते हैं या कैंसिल कर देते हैं। फिर उसके बाद देख सकते हैं इसमें और क्या है, बारी बारी से हम इसको चेक करते हैं। इसके बाद कन्वर्ट स्टेरियो मोनो है, इसमें कन्वर्ट कर सकते हैं मोनो और स्टेरियो दोनों में ही चेंज कर सकते हैं अपने voice को। देखिए ये स्टेरियो हो गया, इसमें हम ट्रैक रिकॉर्ड करते हैं उस टाइप का। फिर इसको अंडो करते हैं, देखिए फिर इसमें शेयर का भी ऑप्शन दिया हुआ है, भी कोडर कन्वर्ट, ये तो हो गया। तो आप जो भी मतलब आपको करना है वो बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, इसमें बहुत सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो आप देख सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। इसमें मेटा इन्फॉर्मेशन है, देखिए ये शेयर का, तो आप अपने सोशल मीडिया के थ्रू भी शेयर कर सकते हैं, जैसे व्हाट्सअप, फेसबुक। चलिए आगे भी बताते हैं और क्या फंक्शन इसमें दिया हुआ है। तो इसमें ट्रिम का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जैसे कि आप दो कट, दो भाग में कट कर सकते हैं अपने voice को। जैसे यहाँ से हम देखिए कट करते हैं, यहाँ से ट्रिम करते हैं, सिंपली इस पर ट्रिम पे क्लिक करना है। देखिए ट्रिम हो गया, ये देखिए ट्रिम हो गया। उसके बाद अंडो कर लेते हैं। उसके बाद डिलीट का ऑप्शन है, कॉपी पेस्ट का ऑप्शन है, इंसर्ट साइलेंस एरिया, आप एरिया को सिलेक्ट कर सकते हैं। ड्यूरेशन कितना ड्यूरेशन पे आपको सेलेक्ट करना है वो दे सकते हैं इसमें। चलिए हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं। इसमें देख सकते हैं इंपोर्ट फ्रॉम फाइल का ऑप्शन दिया है, mix the current file with another file. तो मेट्रोनोम का भी ऑप्शन दिया है। तो देखिए इसमें मेट्रोनोम प्ले करना है, बी बी पी एम जिसको बोलते हैं, ये अपने अकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। फिर यहाँ फाइल सेव कर सकते हैं यहाँ से।
ये देखिए फाइल सेव करने का ऑप्शन भी दिया है, किस मतलब एम पी थ्री में करना है या वेब फाइल में आपको करना है। तो यहाँ से फाइल सेलेक्ट करके आप सेव कर सकते हैं और रीनेम कर सकते हैं यहाँ पे अपने ऑडियो को। देखिए इसमें एक्सटेंशन दिया हुआ है एम पी थ्री वेब, तो आप जिसमें आपको सेव करना है कर सकते हैं। तो ये वीडियो तो इसमें जूम का भी ऑप्शन दिया हुआ है, जिससे हम अपने वॉइस को जूम करके देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो Please Like Share कमेंट करें एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।